Give me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you.
आज के सारे हैक्स बहुत ही सिंपल और प्रैक्टिकल हैं, जिनसे आप डेली लाइफ में ह्यूज मनी बचा सकते हैं। तो चलिए इस यूजफुल वीडियो को शुरू करते हैं। पकी हुई कटहल या जैक फ्रूट जब हम लाते हैं तो सिर्फ हम उसका बाहर का हिस्सा खाते हैं और अंदर जो सीड होता है उसे हम वेस्ट समझ के फेंक देते हैं। ये बहुत महंगे आते हैं, आप इन सीड को फेंकिए नहीं। जब भी आप इनको उबाल के नमक डाल के खाएंगे, ये एकदम सिंघाड़े जो वाटरनट होता है उसकी तरह लगते हैं। तो जब हम कटहल खाते हैं तो उनके सीड निकाल निकाल के आप रख लीजिए, आपको अलग से बॉईल करने की जरूरत नहीं है। जब भी आप पोटैटो या राजमा, चना जो भी चीज़ बॉईल कर रहे हैं उसी के साथ इसको डाल दीजिए और ऊपर से डाल दीजिए बस एक चम्मच नमक या जितना भी आप छोले में डालते हैं। जितना आप छोले के उबालते हैं बस उतना ही इसको सीटी चाहिए। उसके बाद इसको आप छील के सिंपली जब खाएंगे ये बहुत ही यमी लगते हैं। इसी तरह जब हम कद्दू लेके आते हैं तो हम सब्जी वाले से ऊपर का उसका हिस्सा क्लीन करवा के ले आते हैं, बट इनके ऊपर जो सीड होता है पंपकिन सीड मार्केट में बहुत महंगा मिलता है, मतलब हंड्रेड ग्राम के लिए ही वो आपसे दो सौ रुपये ले लेते हैं। आप इनके सीड को छील के रख लीजिए। इतने से पंपकिन में हार्डली ट्वेंटी सीड्स होते हैं। अगर आप फाइव फाइव करके भी छीलेंगे तो दो मिनट भी नहीं लगेंगे। इस तरह से आप बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं। ये पंपकिन सीड जो मैंने रखा है ये अलग-अलग साइज और शेप में है, क्या ही फर्क पड़ता है। कद्दू के सीड तो कद्दू के सीड होते हैं। इनको आप खीर में, ड्राई फ्रूट्स में या किसी और डेजर्ट्स में यूज कर सकते हैं। इस तरह से मैंने बहुत सारे पैसे बचा लिए। बस आपको करना क्या है, हल्का सा इनको सन ड्राई करना है और किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के, जैसे आप ड्राई फ्रूट स्टोर करते हैं, कर देना है। प्लास्टिक कंटेनर में रखा हुआ फूड कंटामिनेट हो जाता है, तो उसके लिए हम इस तरह से महंगे महंगे ग्लास जार खरीदते हैं, बट ये बहुत महंगे होते हैं, कई बार अफोर्डेबल भी नहीं होते। तो मैं क्या करती हूँ कि इस तरह के प्लास्टिक कंटेनर लेती हूँ जो एयर टाइट होते हैं। मुझे थ्री का सेट मिला है आई थिंक कुछ सिक्सटी रुपीज़ में। ये तीनों एक अलग-अलग साइज में हैं। अब मैं इसमें जो स्टील के बर्तन होते हैं उसमें जो फूड रखना है वो डाल के रख लेती हूँ। जैसे मैंने अभी आपको पंपकिन सीड दिखाया तो मैंने इस बाउल में पलट लिया। इस बाउल को फिर मैं इस प्लास्टिक कंटेनर के अंदर रखूंगी, क्योंकि स्टील तो फूड को स्पॉइल नहीं करेगा, और ऊपर से लगा दूंगी इसका लिड। मेरे दो काम हो गए, पहला एक ये एयर टाइट हो गया, दूसरा सस्ते में काम हो गया, साथ ही मेरा फूड भी कंटामिनेट नहीं हो रहा है।
ऐसे ही एक और जार में मैं रखती हूँ अपनी गार्लिक छीली हुई। फ्रिज में रखें तो उससे बैड स्मेल भी आती है, तो उससे भी रुकता है। इसी तरह मैं तीसरे में रखती हूँ बटर घर में बनाया हुआ, वो भी स्टील की कटोरी में। ये तीनों का सेट जैसा मैंने बताया सिक्सटी रुपीज का है। ये स्टैकेबल है तो आप फ्रिज में एक ही स्लैब में तीनों को रख सकते हैं। आपका बहुत सारा पैसा बच गया और आपका जो फूड का प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो गया। मार्केट में कभी भी कपड़े हमारी पर्सनल साइज के नहीं मिलते जब तक आप उनको स्टिच ना करवाएं। इवन अगर हम बच्चों के लिए स्टिच करवाते हैं तो थोड़े दिनों के बाद या तो वो छोटे हो जाते हैं, स्पेशली स्कूल यूनिफॉर्म। यहाँ पे एक न्यू पैंट है जो साइज में थोड़ा छोटा था, तो आप देखेंगे किसी भी कपड़े के नीचे बॉटम की तरफ थोड़ी सी फोल्डिंग होती है और जिसपे एक कच्ची सिलाई होती है। तो मैंने वो कच्ची सिलाई एक सीजर की हेल्प से ओपन कर ली है। इसमें कुछ दो इंच का स्पेस है और उतना ही मुझे एक्स्ट्रा लेंथ चाहिए। अगर आपको और लेंथ बढ़ानी है तो फिर आपको मैचिंग का कपड़ा ढूंढना पड़ेगा। मुझे सिर्फ डेढ़ इंच ही एक्स्ट्रा चाहिए तो मैंने सिर्फ ये सिलाई खोल ली है। सिलाई खोलने के बाद आप इसको अच्छे से आयरन कर दीजिए ताकि वहाँ पे जो क्रीज बना हुआ है वो क्लियर हो जाए और स्टिच करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। अब मैंने ली है एक पुरानी कुर्ती का नीचे का बॉर्डर। नीचे का इसलिए लिया है क्योंकि एक तरफ ऑलरेडी स्टिच रहेगा तो मुझे स्टिच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने ये ढाई इंच चौड़ी पट्टी ली है, प्लस जितना मुझे पैंट का पेरीफेरी चाहिए, मतलब वो जो मोहरी होती है, उतना ही मेजर करके मैंने डबल लिया है दोनों पैर के लिए। अब मैं दोनों का पट्टी का प्लस पैंट का सीधा साइड नीचे की तरफ रख के स्टिच कर दूंगी चारों तरफ। लास्ट में आते आते मैं स्टॉप हो गई और दोनों एंड को मेजर करके ज्वाइन कर दिया। ज्वाइन करने के बाद बाकी की बची हुई स्टिचिंग कंप्लीट की। इससे फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। ये हो जाने के बाद आपने जो ये स्टिच किया है इसको उल्टी तरफ फोल्ड कीजिए कुछ इस तरह से और फिर इसको आयरन कर लीजिए। आयरन करने से वो वहीं पे प्रॉपर फोल्ड रहेगा, आपको तुरपाई करते समय बहुत प्रॉब्लम नहीं आएगी। तुरपाई करने के लिए जो मैं प्रोसेस फॉलो करती हूँ, मैं फिंगर में पैंट को थोड़ा-थोड़ा लपेट लेती हूँ और फिर छोटे-छोटे टांके लगाती हूँ, जिससे फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मैं फिनिशिंग दिखाती हूँ। ऐसा लगेगा कि एग्जैक्टली मार्केट से, मतलब जब हम रेडीमेड लेते हैं वैसा ही ये बना हुआ है।
सब्जियां काटने के लिए हम सभी चॉपर यूज़ करते हैं और सब्जियों का जो बचा हुआ एंड का कचरा है उसको नीचे फेंक देते हैं। इसी तरह कोई चीज़ पील करने के लिए हम नीचे ही कर देते हैं या ज़्यादा से ज़्यादा एक प्लेट ले लेते हैं, लेकिन प्लेट उतनी बड़ी नहीं होती कि सारा कचरा उसमें कलेक्ट कर सके और अगेन वो नीचे गिर जाता है। इसमें बहुत सारा टाइम वेस्ट होता है, साथ ही हमें काउंटर टॉप बार-बार वाइप करना पड़ता है। इसके लिए आप न्यूज़पेपर यूज़ करते होंगे, लेकिन वो भी अगर गीला हो जाए तो फ्लोर पे चिपक जाता है। सबसे बढ़िया हैक है कि आप कोई भी एक हार्ड पॉलीथीन लीजिए। मैंने यहाँ एक आटे की पॉलीथीन ली है, या इवन आप राइस और शुगर की पॉलीथीन भी ले सकते हैं। उसको आप अपने चॉपिंग बोर्ड के नीचे रख लीजिए। जब भी आप पील करेंगे आप इसी पे कीजिए। ये इतना ब्रॉड है कि इससे कचरा तो डेफिनेटली नीचे नहीं गिरेगा। इवन एजेस कट करने के बाद आप उसको वैसे ही स्वाइप कर सकते हैं इस पॉलीथीन पे। सबसे बढ़िया बात ये है कि अगर इसमें जब बहुत कचरा इकट्ठा हो जाए तो इसको डस्टबिन में डालना भी उतना ही आसान है। आपको इसको कॉर्नर से पकड़ के बाहर खींचना है, इसको फोल्ड करना है थोड़ा सकरा करके और बस इसको डस्टबिन में पलट दीजिए। पॉलीथीन आप वॉश करके इस तरह से फोल्ड कर दीजिए ताकि उसके ओपन एंड नीचे की तरफ रहें और कहीं भी रख दीजिए स्टैंडिंग पोजीशन में। इस तरह से आपका पानी पूरा उसका निकल जाएगा और यही पॉलीथीन आप बार-बार यूज कर सकते हैं। जो ग्रीन स्पाइसेस हैं उनको मैं बॉक्सेस में स्टोर करती हूँ, लेकिन वॉश करके नहीं। लॉजिक बिहाइंड इज कि अगर मैं इनको वॉश करूँगी तो सुखाना भी पड़ेगा। अगर धूप में सुखाती हूँ तो इनका कलर चला जाएगा, इवन अरोमा। और अगर वाइप करती हूँ तो जब हम पत्तियों को टॉवल के बीच में टैप करते हैं तो वो फोल्ड हो जाती हैं। फोल्ड होने से वहीं उसमें स्क्रैच आ जाते हैं और फिर वहीं से वो ख़राब होने लग जाती है। यही दो रीज़न है जिसकी वजह से मैं इनको डायरेक्टली रख लेती हूँ। अब इनको यूज़ करने के पहले तो वॉश करना है, तो अगर मैं एक बड़ा पतीला लेती हूँ और उसको वॉश करती हूँ तो देखिए प्रॉब्लम क्या आती है। जब मैं ऐसे वॉश करूँगी तो नीचे जो सैंड वगैरह मिट्टी रहेगी वो बार-बार धनिया में लपेट जाएगी। इसके लिए मुझे दो तीन बार धनिया को धोना पड़ेगा। एक सिंपल हैक है कि इस तरह के जो गहरे वाले बाउल मोस्टली हमें किसी ना किसी स्नैक्स के साथ फ्री मिल जाते हैं, वो यूज़ कीजिए। उतने ही पानी में आपकी धनिया बहुत अच्छे से एक बार में ही वॉश हो जाएगी, क्योंकि जब हम इसमें वॉश करते हैं तो नीचे वो कम सकरा है, धनिया की पत्तियां वहां तक नहीं पहुंच पाती, सैंड वहां कलेक्ट हो जाती है। आप देख सकते हैं कि नीचे कितनी सैंड कलेक्ट हो गई है। इस तरह से कम पानी में ही आपकी धनिया धुल जाएगी। आपको कोलैंडर और महंगे महंगे गैजेट, नेट खरीदने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है।
हमारी बालकनी में और गार्डन में ग्रीनरी सभी को पसंद होती है और प्लांट्स के लिए पानी मैंडेटरी है। तो पानी डालने के लिए मोस्टली हम महंगे टूल्स खरीदते हैं, क्योंकि अगर हम मग से डालेंगे तो क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है, साइड से गिर भी जाता है। इवन कुछ अगर बुशी प्लांट्स हैं उसमें मग घुसेगा ही नहीं, आप पत्तियां हटा के भी डालेंगे स्टिल वो प्रॉपर फिट नहीं होते हैं, या तो प्लांट्स डैमेज हो जाते हैं या उनको प्रॉपर पानी नहीं मिलता। इसके लिए मैंने एक सिंपल सा 250 रुपीज़ का ये जो चाय की कैटल होती है ये लिया था। ये भी मैंने वाटरिंग के लिए नहीं, किसी और पर्पस के लिए खरीदा था। वो पर्पस पूरा होने के बाद मैं इसको as a watering tool use करती हूँ। इसका जो नॉब है वो बहुत नैरो है और स्पाइरल डिज़ाइन में होने की वजह से बहुत कम स्पीड से पानी गिरता है और लंबा होने की वजह से इवन आप बुशी प्लांट्स में अंदर तक डाल सकते हैं। जब भी मैं राइस या दाल धोती हूँ उसका पानी मैं इसी में कलेक्ट करती जाती हूँ। इस तरह से चावल और दाल के जो थोड़े बहुत न्यूट्रिएंट्स वॉश ऑफ हुए वो आपके प्लांट्स में यूज हो जाएंगे। देखिए स्पाउट की वजह से कितना आसानी से आप प्लांट में पानी डाल रहे हैं। इवन जैसे मैंने बोला प्लांटर, ये एक ग्लास है जिसके ऊपर मैंने टी शर्ट की स्लीव का कवर चढ़ाया हुआ है। ऐसा लग रहा है कि ये मार्केट से खरीदा हुआ प्लांटर है। सेकेंड लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि आप ओल्ड नोटबुक से जो पेजेस बचे होते हैं उनको कटर से कट कर लीजिए और फिर उनको स्पायरल बाइंडिंग करवा के आप एक न्यू नोटबुक बना सकते हैं। उसके चार्जेस कुछ 300 पेजेस के लिए 60 रुपीज़ था। तो मैंने सोचा कि अगर उन पेजेस का मैं रफ नोटबुक बना रही हूँ तो मैं ना घर पे क्यों ना उनको स्पायरल कर लूँ। तो उसके लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ पंचिंग मशीन से ही उनमें होल्स किया है। उसके लिए मैंने कुछ 10-10 पेजेस लिए हैं, बीच से फोल्ड किया है। पंचिंग मशीन में एक मार्क होता है एरो का, वहीं से इस फोल्डेड पोर्शन को अलाइन किया है और पंच किया है। उसके बाद जो पहला होल है उससे एरो को अलाइन करते हुए अगेन पंच किया है। यही प्रोसेस रिपीट करते हुए पूरे पेज में टॉप टू बॉटम मैंने पंच कर लिया है। सारे पेजेस को मैंने इसी तरह से पंचिंग मशीन से ही होल कर लिया। अब बारी आती है इनको स्पाइरल करने के लिए। तो स्पाइरल करने के लिए मुझे टॉप और बॉटम में हार्ड बाउंड लगाना पड़ेगा। तो मैंने अगेन जो पुरानी नोटबुक है उसी का कवर लिया है, क्योंकि नोटबुक में एक ऊपर हार्ड कवरिंग होती है। अगर पेजेस वगैरह कुछ एक्स्ट्रा बढ़े हैं तो आप उनको सीजर से इक्वल कर सकते हैं। टॉप पे एक हार्ड बाउंड और बॉटम पे रख के मैंने इसको एक स्प्रिंग थी मेरे पास तो वो यूज़ की है। अगर स्प्रिंग नहीं है तो उसका भी सब्स्टिट्यूशन है।
आप वूल यूज कर सकते हैं। वूल को जहां जहां आपने होल किया है बांध दीजिए, जैसे हम नॉट लगाते हैं वैसा ही। इस तरह से आपकी नोटबुक रेडी हो जाएगी। ये मैंने अप्रॉक्स 400 पेज की नोटबुक तैयार की है ज़ीरो रुपीज़ में, जिसकी मार्केट वैल्यू कम से कम 180 रुपीज़ है। ग्रॉसरी लाते समय राइस या गेहूं इस तरह के पॉलीथीन में मिलती है, अगर आप किसी ग्रॉसरी शॉप से ले रहे हैं। अब इसकी पॉलीथीन टाइट होती है तो खुलती नहीं, हमें काटना पड़ता है। बट इसको अगर आप इस तरह से उसके एंड को रोल करके पुश करेंगे तो आपकी नॉट आसानी से खुल जाएगी। अब यहाँ मनी सेविंग कैसे इन्वॉल्व है, तो वो ऐसे कि अगर ये पॉलीथीन अच्छे से निकल जाती है तो आप इसको डस्टबिन लाइनर की तरह यूज कर सकते हैं, क्योंकि एक लाइनर अप्रॉक्सीमेटली टू रुपीज का आता है। मैंने बहुत कम ही कंटेनर्स खरीदे हैं। शादी करके जब मैं आई तभी मैंने जो खरीदा होगा बस उतना ही। उसके बाद मैंने इस तरह से कोई भी बॉटल या मसाले मेरे घर में आते हैं, मैं उन बॉक्सेस को ही यूज़ करती हूँ। ये बॉटल एक्चुअली मिल्क के हैं, अब वो वापस लेके नहीं गए तो मैं इनको एज अ दाल स्टोर करने के लिए यूज़ करती हूँ। इनसे दाल निकालना बहुत आसान है और विजिबल भी रहती है, तो मुझे कौन सी दाल बनानी है आसानी से मिल जाती है। बट डेफिनेटली ये फिलिंग मेरे लिए इजी नहीं थी। अगर मैं डायरेक्ट इससे डालती थी तो कई बार ऐसे दाल बिखर जाती थी। फिर मैंने एक हैक सोचा, ऐसे इस तरह से आप कोई भी एक हार्ड बोर्ड का पेपर लीजिए, पुरानी नोटबुक का भी यूज़ कर सकते हैं। उसको एज अ टूल यूज़ करके आप आसानी से इसमें दाल फिल कर सकते हैं। इस तरह से कंटेनर के भी पैसे बच गए और जो टूल चाहिए फिलिंग के लिए उसके भी पैसे बच गए। आप मुझे दो चीजों के बेसिस पे रेट कीजिए। पहला कि आज का ये वीडियो आपके लिए कितना यूजफुल था, आउट ऑफ टेन आप मुझे कितना देना पसंद करेंगे। सिमिलरली मेरे वीडियो क्या इम्प्रूव हो रहे हैं, तो आप मुझे इम्प्रूवमेंट के लिए कितने मार्क्स देना पसंद करेंगे। अगेन आपको टेन में से कितने मार्क्स देना है। Be honest, be straight forward. मैं आपके मार्क्स का वेट करूंगी। मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए take care and bye bye.